कि नमस्कार दोस्तों उमनी सेंट चले में आपका स्वागत है और अज आप इस वीडियो में उमनी सेंट इंग्लिस के तहर चार सो सतरवे दिन के क्लास को देखें जो कि बहुत ही मात्पूर्ण है जैसा कि आप अगर आप मेरा लास्ट वाला यानि कि कल का जो है वीडियो दे के वारे में बात करूगा और बहुत इंपॉर्टन यू कि यूज्ञ वाले उसन का इसके प्रोंट पर देखो और इसे उसको यूजकर करके आपको चोटीछ सेंटेश मैंतलं हर एक संथे मिलाकर आप अपने बात को कितना effective बना सकते हैं इस बात पर साथ साथ और को लाइक हो से रुख किजिएगा हमारे वीडियो को देखने के लिए बस इतना करना है कि अधिने इंगलेस यूट्यूग को सच पर टैप किजिए माइक वोली सारे वीडियो के लिंक आपको मिल जाएंगे कि स्कूल से जाते हैं एक सायजी के ऑप समाजी के तुनिया में dizzy biggest को बीजिने जो भी करना चेमेंट बना चाते हैं करते हैं तो अब होता है कि स्कूल कॉलेज में सिर्फ लिखने को बोला जाता है ठीक है बोलने के लिए तो कोई भी नहीं सिखाता है यह नहीं बुलना सिखायाता है कि बढ़ी ब्राई नितिक्स यह 방वित में। बहुतीजर तो यह सब शिखाए नहीं जाता है वह तो आपकी चमता पर लेकिन कम से कम जो यह दिदिए बीएसिक है बोलना वह सीख सकते हैं तो बहुत सब लोग नहीं लिए लोगा गी सिख पाते हैं और in इंगले नियुक्त है स्पाते हैं हिनडिलिए नियुक्त सीख सकते हैं यहां मैं से में फ्रेजरेस आदके बात कर रहकуск वह शरूर प्रभावी बनाने के लिए कि लो किती आप मुहावरा की बात हो रहा है जैसे कि आप देखी निए पहले सेंटेश्टों कैसे यूज़ करना है और क्या इंपोर्टेंट याद क्या करना है जैसे यहां तो वाक्य में आता है तो उसके लिए अपने आपसे बढ़कर के लिए कोई अंग्रीजी आप अपने आपसे बढ़कर तो यहीं इंपोर्टेंट है कि सबसे बढ़कर के लिए कोई विशेश अभरूप से अपना करना है इसे कि महात्मा गांधी वो द देखे हैं ये तो सिंपल सा कि महात्मा गांधी वास पर और और स्टेट मैं एंड एव और लवर अफ तुरूथ हिंदी क्या होगा इसका यह भी देख लिए कि महात्मा गांधी समास से भी राजनितिक गया और इन सबसे बढ़कर सत्यवादी थे यहां पर आप अब आगया जैसे कि आप देख रहे हैं इन सबसे बढ़कर सत्यवादी थ करना है तो याद रखना आपको एंड वाल में सबसे बढ़कर तो अगर इस्तमाल की यूज कीजियेगा जी हादश्तोर यूज कीजियेगा तब ही आपको यूज करने आगा बोलने भी एगा तो हिंदी वाले सेंटेंस को देखिए और अर इन सबसे बढ़कर अबसे बाद ठीक है अब नेक्स देखते हैं after all मिला जुलाकर after all भाई हो जाएगा ला जुलाकर यह हो जाएगा after all हम लोग अपने हिंदी में इंक्लूड कर चुके हैं लोग बोलते भी है लेकिन इसका है इसका है तो एंग्लिश मैंन हैज मेनी फ्लॉस इन हिम बट आफ्टर ओल देखिए यहां पर है after all he is an ideal citizen इंदी क्या होगा किसी अंग्रेज में अनेक तूटियां रहती है पर मिला जुलाकर हुआ एक आधर्ष नागरिक होता है एक सेंटेंस है चली सेंटेंस तो आपने देखा वायसे ही आप किसी भारती में अनेक तूटिया रहती है पर मिला जुलाकर और यहां भी इंडिया कर देखें तो संटेंस को आप खुद करें तो आप याद कर जाया रखना है आफ्टर आल को याद रखना है चली नेक्ट पिए अगेंस्ट रेनी टें बुरे दिन के लिये अगेंस्ट रेनी डें अब यह अगेंस्ट मीं सिर्फलाफ होता है लेकिन बुरे दीन तो नहीं होता है तो यही बात क्य्यांस है आप थो अब सार गत फैंडों है तो कैसे माल यिक संटेंस है इव्री मैंन्स Onu ले एवरिमें सब्ने बाइस में में सुछ प्रफिया चते हैं इसितना ही आ सन्टेंस में से बचाकर रखना चाहिए बहुत ही है साढ़ित बात है और बुसkę दिन के लिए याद रखे तो याद क्या रखना आपको अगेंस्ट रेनी डे दिन के लिए आप संटेश्च पर यह जूड़ना है यह तो आपको समझ में आहीं रहोगा चलिए नहीं डिक्लेंट तो और यह देखे इसके लिए और लगातार के लिए होगा तो बहुत इध्यान पुर्पग देखेंगे आप चलिए नेक्स्ट मतलब इसका संटेश्च पर यूज़ देखिए राम हैज विन राम हैज विन और लॉंग यह आगया नहीं है और लॉंग अपसेंट फ्रॉम दे क्लास यह आप इसस वर्ड के लिए का कि अल्ड लॉंग यह वराबर वर क्या बढ़ रहता है इस तरह से या लगातार अनुपसित रहा है इस तरह से चलिए नेक्स्ट टेखते हैं तो और यह रहा ऑल-इन-उल सब्स और ऑल-ई-शरवा ऑन-इन-उसलिंश चरवा संटेश्ट में पंडित नहर वास और इन आल और और इसे की यह फादर इस और आल आफ यूर शैबली बोलते ना लिख सकते हैं आपके योर या आपके जो यूर मदर माली यह मदर ही करते हैं यूर मदर यूर मदर इस आल इन आल इन आल आफ यूर ठीक है आफ यूर फैमिली यह आफ फैमिली भी कर सकते हैं यानि कि आपके माँ आपके घंड़ करते हैं अधर की सर्वेश सर्वा है ठीक है यह चली इंदियर सो पंडित नहरू कॉंग्रेश के शर्वा शर्वा सर्वेश अर्वा थे इनिक सर्व सबसे ऊपर थे अब चली नेच देखते हैं और यह रहा लेक्स्ट पर लॉंग वीद यह साथ साथ याद ही रखना है तो लूग व गोटु मार्केट में कर सकते थे अलॉंग विद फादर ठीक है अलॉंग में से साथ साथ यह संटेंस में यूज कि जिए दोस्तों जी हां तो यूज किजिए लिखिए नाम बदल लजीए वेंट के जगा जो हमें तब यह पास्ट में है तो प्रिजिन बनाईए इसको फ्य परिजार गया थे अर्माल लजीए वेड़िए असीटा गोस्तों चली संटेंस यहां बना ही लेते हैं सीटा गोज टू सी ओ सी ओ एस ठीक है जीता गोज टू कहां जीता गोज टू चलिए मॉल अटकल तो मॉल का जवाना है सीता गोज टू मॉल अलॉंग विद अलॉंग विद हर अब डड़की है वाई तो यहां ही इसके जगए हर इस इस दोबाल होगा हर फ्रेंड ठीक है हर फ्रेंड ठीक है हर फ्रेंड यानि सीता अपने सहली कह सकते हैं या अपने दोस्त के साथ मॉल जाती है या जाने वाली है लिखना है तो मतलब सीता यह मतलब सीता ठीक है जाने वाली है तो सीता इस सीता इस टुगो इस तरह से संटेंज तो यह है चेंज उसोगा सुभात का जो संटेंज चुन बाकि कुछ नहीं बदरेगा तो यहाद रखिएगा साथ साथ में तरह लॉंग नेक्स्ट है और वन या ओल दश्रीम ओल दश्री विए इसके लिए और इसके लिए यह कैसे करते दो इट इज ऑल वन इडिखिए एक सब्सक्राइब अंद रहा है यहां और और ऑल यह यह चाहिँ ए चाहिए यह और लगी यह बदर यह रहा आ जो नाट ठीक है इसको माल यहां बना ही रखते हैं इस आल वन टुषिम विदर यूरीड़ नाट इस आल इस आल दसेम तू हिम वेदर यूरीड़ और नोट लिए क्या वाँ जाएगा तुम पढ़ो या ना पढ़ो उनके लिए समान ही है ठीक है next है तो चलिए next देखते हैं और यह रहा next एज यू रूल नियमता नियमता रूल है रूल तो भाई है ही तो रूल है नियमता एज रूल तो एब सुरु में रहा रेते हैं as you rule every subject must have a verb इत एक नियम है नियमता नियम है नियमता प्रते करता के शात क्रिया रहती ही एक जैस्ट नियम है इसे प्रित्वी गोल है तो यह को यूज करना है हिंदी तो वही होगा संबंध में ट्रीक है संबंध में दोनों के लिखिए है अज़िए मैं कुछ नहीं जानता हूं अध्यकर टुक जानता हूं इसके लिख सकते हैं इसके चरित्र के संबंध में यही है मैं कुछ नहीं समझें मैं कुछ नहीं जानता हूं यहां पर भूद चुड़ी है कि फिर भी यहां लिख ले तो और यह देखिए एज लक एज लक उड है इट इतना ही दुर्भाग वस है इसका और यह तो ही अब सेंटेंस यह देखिया गया है प्रेज़ एज लक उड है वह अब देखिए वाकिए संटेंस पुरा कर रहा है ही के बाद बाद आ गया ही वास कट ओफ इन दप्राइम ओफ इस यूद दुर्भाग वाश वह अपने योवन निकी जवानी के विकास काल में ही काल कल्वित हो गया है ये वह चला गया च्ला यह रहाहते सो at the loss, pursued, गिण कतब्य विमुल, गिण कतब्य विमुल, when the hunter, when the hunter saw the bear, he was at the loss to decide what to do, देखे, इसमोटेस को तोड़ना होगा, when the hunter saw, याने दा हांटर saw the bear, he was at the loss to decide what to do, पर लिए क्या भाव को देखा यहां तक है वह क्या करें वह क्या तब तब हो अर्थात क्या करें कुछ निश्चर नहीं कर सका भालु को देखने के बाद चलिए नेक्स्ट है दो इस वीडियो में यहीं तक यही पर इंड में कर रहा हूं कि जो भी था कुछ बहुत ही खास महत्पूर्ण था तो थोड़े थोड़े लाकर मैं आपको हमेशा कुछ बहुत ही बेसिक और इंपॉर्टेंट फ्रीजेज एंड इडियम्स गुलाता रहा हूं ताकि आप अधिक सब्सक्राइब के लिए एक लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं एक लिंक यहां प्लेइस्ट का हमारा लिंक है तो कुछ प्रिबिएस वीडियो को जो है यहां और एक यहां से देख सकते हैं सेल्थ पुर्गाएब के देन वाद हुआ दो चाहिएं